तो आज कि हमारी इस online classes में हम आपके साथ discuss करने जा रहे हैं formula, formula में हम बात करेंगे database formula and list management formula तो इसमें आपको याद होगा last classes में हमने d sum count sum बगरा हमने किया था तो उसी में हम आगे आपके साथ discuss करने जा रहे है तो चलिए मैं कुछ data ले लेता हूं और copy करके मैं एक नई seat पर रखता हूं तो जैसे कि मुझे अगर मान दिजे कि online का sale चाहिए तो online का sale चाहिए तो आप इसके लिए इसके लिए हम क्या करते हैं हम यहाँ पे सामीव का सामीव के इसमाल करते हैं तो मुझे मान लिजे कि हमें कई सारे categories के अंदर कई सारे चीयों के उपर discuss करना है जैसे कि मुझे online का, मुझे references का और मुझे existing customer का तीन का data चाहिए तो online classes, online classes मुझे इंदर का sale चाहिए, references का सब का sale चाहिए और सब्सक्राइब का product जो है तो DVD होना चाहिए और reference का सारे चाहिए लेकिन quantity greater than 50 होना चाहिए इस पे मुझे अगर some if, some if तो होगा नहीं, some ifs यूज़ करना होगा तो मुझे 3 या 3 या 4 या 10 हो तो उनकों अलग अलग यहां करना पड़ेगा तो मैं चाहता हूँ कि इनकी जो एक है, condition से इसके ब्यहाब पे मुझे इसका total आ जाए तो हम total को बाव में देखेंगे, उससे पहले हम बात करते है किसके बारे में इसी data menu वार में हमारे पास होता है, advanced filter के बारे में तो advanced filter का का काम यही होता है, कि आप यहां criteria को select करें इस criteria के ब्यहाब पे आपको data filter कर देगा अब मुझे इन सबों का total दिखानला है, dsums है, तो advanced filter जैसे use work करता है, ऐसा ही work आपका dsum का formula करता है dsum, dsum या फिर जो भी database list में के formula है, और लगाने का तरीका एक ही है सबका कि पहले आप database को select करें, फिर जिस field का total चाहिए, उस field को select करें, और फिर अपनी criteria range को select करें जब आप criteria range देंगे, तो ध्यान रहे कि उपर heading आना चाहिए इक है सर रजिंगान जी, विकार चोहान जी, समझवाया आपके साब में data आगी है, डी संद आपके अगर डी count चाहिए, तो डी count अदर के number count करना है, लगाने का तरीका सेम है, लगा लीजिए, फिल, फिल कौन सा है, तो मुझे count करना है quantity का, criteria क्या है, तो criteria यह रहा है, ऐसे आप पर decount, count यह चाहिए, decount यह, database को select कर लीजिए, select कीजिए, इसका count, मुझे name को count करना है, उसके बाद इसे, आपका average चाहिए, तो लगाने का तरीका हर फॉर्मूला का एक ही है, बस, result अलग अलग होता है, D average A, D max, D min, किसका max चाहिए, quantity का, criteria आपके सामने certified दिख रहा है, तो आप यहाँ effects पी click करेंगे, किसके चाहिए, तो आप यहाँ effects पी click करेंगे, तो यहां पर आप सेलेक किजिए अपना डेटावेस पॉमुला तो आपका डी आवरेज है डी काउंट है डी काउंट ए है डी मैक्स है डी मीन है तो मिनमम निकालता है मैक्सिमाम काउंट काउंट निकालता है अल काउंट नमबर आवरेज निकालता है डी पोड़क्त मल्टिप्लाई करता है इसमें आपका डी गिट का फॉमुला है तो डी गिट का फॉमुला मल्टिपल कंडिशन को मैर्च करने के लिए होता है जैसे मुझे और लाइन गोर्स करीता और राम का सेल चाहिए इसका मुझे पॉर्मुला लगाऊंगा दिगेट का दिगेट करूंगा अपने डेटा को कॉमा नहीं सब्सक्राइब लेना है हमें लेना है क्वांटिटी और क्राइटेरिया क्या है इसे मुझे मान लीजे मुझे ऑनलाइन के अंदर कवीता के अंदर मुझे प्रोडॉक्ट डबलू आट तो मैं जैसे यहां पर डबलू आर्टी लिखूंगा हमारे जर्ट सीन हो जाएगा अगर आपके डेटा में सेम कंडिशन्स अगर डुब्लिकेट हुए तो जैसे इससे पर आपने देखा कि यहां पर नम आ रहा है क्यों क्योंकि एक कंडिशन्स इसके अंदर में डिप्रेट है अब यही पर एक फॉर्मूला मात खा गया अगर ऐसा नहीं होता तो वी लुक आप से बिटर फॉर्मूला था है चैबल लेक्सर वजीकान जी अलो वजीकान जी में रवाज आई आपको जी हाँ मैंने बता राता है आपको कि ए डी गेप से में बेटर फॉर्मूला था कि नहीं था है हलो पर दी गेट से बेटर था कि नहीं बिल्कुल दी गेट मैंने बी लुक आप से बेटर है कि नहीं यह पुछा था मैं मगलब भूल लगता है तो यह आपको में बेस में में फॉर्मूला इसी तरीके से लगता है ठीक है पर मैंने आपको यह बताया अभी थुर्य दर पहले एडवांस फिल्टर तो एडवांस फिल्टर का यूर्ज भी सेम होता है इसमें आप फिल्टर कर सकते हैं या फिर कॉपी टू अधर लोकेशन मतलब कि मुझे सेम डेटा कॉपी होकि यहां चाहिए सेम सीट पर नहीं होता है फिर डेटा यहां कॉपी होकि यहां पर आजाए ठीक है ठीक है आपको डेटाबेस पेस फॉर्मूला एडवांस फिल्टर दोनों समझ में आ गया जी सब्सक्राइब अगला अगली केटेगरी है हमारी खुआ कि इन्फॉमेशन फॉर्मूले के अब देखी इनफॉमेशन फॉर्मूला जो है जी सिंगल यूज नहीं होता है वो किसी और फ्रॉमूले के साथ यहां पर आपना-ग्ठ क्राइप मितलब कि उसकी अलग काइटरिया निकाल सकते तो और उससे help लेके कुछ और चीज़े कर सकते हैं तो information formula पर हम discuss करते हैं information formula यहां से बैस्लेक्ट करता हूँ सबसे formula हमारे पास cell का formula है cell formula बताता है यहां पर कि आपको क्या चाहिए जिसे मैं equal किया cell cell में आपको क्या information चाहिए तो मैंने बोला file ने name select कर लिया और हम enter मारते हैं तो पूरी path यह file जहां पर save है उपात और साथ पर seat name है उसका seat name भी आएगा तो मुझे से सिर्फ seat name अलग करना है तो मैं find का formula लगाऊंगा find का formula में closing bracket लेता हूँ और इसको इस पर click करता हूँ और यहां पर लगता हुगा तो बता देखा कि closing bracket जो है आकिरों कहां पर start है 42 फिर मैं यहां पर formula लगाऊंगा right का और इस में से मैं lane इसकी complete lane माइनस 42 कर दूंगा तो मेरे पास यह देखिए seat 1 आ गया अब मैं सीट का नाव जब भी चेंज करों मैं माले सीट 1 को जैन कर देता हूँ तो यह automatically enter मारते ही जैन हो जाएगा को कैसर जीकान जी संद्माया विकार जी जी सरस्द तो यह आता है उसके बाद इसमें formula error type अब देखिए error type जो formula है इसको देखिए कि अगर आपके system में error क्याकि error code मैंने की number से indicate करेगा और मैंने माले जीए कि select कर लिया d1 अगर d1 में null error है तो 1 देगा div है तो 2 देगा value करता है तो 3 देगा reference करता है तो 4 5 ऐसे देख रहे आपको error के time दिया गया तो यह क्यों होता है मतलब कि आप error को indicate करना चाहते है अलगला जीसे आप इस फर्रेकर फर्मला लगाते है इस फर्रेकर फर्मला में क्या होता है वह आपको एक यह option देता है कि किसी भी तरह का error यह कोई एक message तो आप चाहते कि नहीं मैं चाहता हो कि अगर none का error दे तो इस हो no value available in the database div का error मैं लिखना चाहता हूँ कि can't divide by zero या फिर quantity not available यहाँ पर मेरे पास amount है और यहाँ पर quantity है मैं यहाँ पर rate निकालना चाहता हूँ तो अगर पांच बश्रोग 40 से लगा यह आपका 38 quantity है यह आपका 22 quantity है तो मैं क्या कर रहा हूँ कि इसको divide by इससे करके मैं rate निकाल रहा हूँ लेकि कभी कभी ऐसा हुआ कि data not होने के कारण यहाँ पर div zero आ गया मैं यहाँ पर div zero नहीं रहना चाहता हूँ और कभी कभी ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पर नहीं आ जाए तो अगर मैं इसमें east error दूँगा तो कोई एक ही message दे सकता मैं जाता हूँ कि नहीं अगर हो तो मैं देखना चाहता हूँ कि भाई formula get error यहाँ इसको error type के अंदर तो मुझे इसमें इसे error का number मिल जाएगा तो इस तरह के चीजी हम यहाँ कर सकते हैं तो यह हमारा error type का formula है अब जान लिजे कि error कब-कब आता है तो error अगर null मतलब कि database में value नहीं है तो null आएगा database से connect कर रहे हैं वहाँ पर null है तो यहाँ पर null आएगा div अगर आप किसी number को zero से divide करते हों तो आपका error लगाता है value जब formula को सही input या formula की calculation सही नहीं होती है तो value आता है rf formula के जो reference दिया है वह available नहीं या delete कर दी गई है तो rf आएगा name जो formula आप लगा रहे है वह formula exit नहीं होता है मतलब कि आपने कोई गलत कोई आपर बर्जर का formula लगा दिया है या फिर आपके formula की spelling mistake है तो num का error आपका d get का formula आता है यह duplicates के लिए जो formula duplicate नहीं चाहती है input data नहीं चाहती है और आपने data डाल लिया तो num का आता है इनने किसी भी lookup formula का data अगर list नहीं करता है तो इनने आता है getting data error आपने किसी database या web application से connect किया है वहाँ पे दिक्कत हो गई है तो error आएगा तो आप तो आपका error आदते अन्नौमा तो इसमा एरर जो है यह आपका तुछा 19 में है जैसे कि आपका spill का error है तो यह आपका spill identified number जो होता है वह identified ना कर पाया unknown कुछ समन भी नहीं आया इसको तो fill आप जो fill के साथ आपने SQL के साथ correct किया है fill को अगो fill available ही नहीं है तो calculation में problem हो रही है तो यहाँ आएगा जैसे में कुछ किसमा रहा किया उसमें problem गवा तो Kelsey के रहाएगा तो सबका number से identify कर सकते हैं उसके बाल आगे बढ़ते हैं इसमें कुछ formula है एक formula आपका info का है तो यहां भी इन्फो आप अगर कोई application से अब system से इन्फो चाहते हैं तो यहां यहां अगर आपका आपका और इसमार को आफ और यहां इन्फॉल में ध्HayOS करता है अगर है इंफर मेशन पर आगे आते हैं तो कुछ फॉर्मुला इज के हैं जो की रिजल्ट ट्रू एंड फॉल्स में देते हैं जैसे की इज इज ब्लैंक अगर सेल को स्लेक कि या ब्लैंक है तो ट्रू अधर्वाइस फॉल्स फिर आपके बाद देखेंगे या इज एरर अगर आप एनने के अलावा कोई भी एरर आया तो आप या तू पार्मुला इक एनने लाचिकल ट्रू साथएं जैने वीफटेस्ट अधर इस नंबर के लावा इस नंबर अब नंडेक्स नंबर में क्या हुआ थो चुब्स क्या हुआ हुआ तो ट्रू ने है है तो फॉल्स नहीं कंसिडर करता है इस और तो यह आपके इस टेक्स्ट इस आरेफ तो इस ट्रू और फॉल्स का फॉर्म आपको शूर करता है ठीक है है यह आपके इन्फरमेशन फॉर्मला में इस तरह से आपका दिखाता है तो इस तरह से आपका दिखाता है तो यह सारे इन्फरमेशन है आप इन्फरमेशन लेकि इसको कहीं यूज करेंगे तो आगी की जो हमारा एडवांस फॉर्मले में है इसमें इस सारे फॉर्मले को यूज करेंगे information लेने के लिए और फिर उस information के बहाब पर हम आगे की calculation करेंगे ठीक है sir तो यहाँ पर मेरी category पर formula formula खतम होता है तो आप क्या करें जितने भी formula है उन formula को एक बार scan करें और अगर आपको तो formula useful लगता है तो आप उसकी लिस्ट बनाकर मुझे देखिसर मुझे यह formula और पढ़ना था तो हम formula आपको प्रहा देंगे ठीक है नहीं तो हम बात करेंगे advanced formula के उपर ठीक है तो आप लिस्ट बना लेजिए कि कोड़कों चूट गया है लेकिन आपको करने दे इसमें मैं कुछ formula छोड़ी भी है क्योंकि वह आपके समझ भी नहीं आएगी मेरे हिसाब से तो वह mathematical से related है लेकिन आपको लगता है कि आपकी जरुवत है तो उसकी mathematics आप समझते हैं तो आप मुझे बताइएगा और हम आपको सिखा दे हुआ है ठीक है है अब को डाउट है क्वेश्चन है आप लोगे के पास अब को डाउट क्वेश्चन है अजी नहीं है चलिए मिलते हैं कल की classes में